Hello guys, welcome back to my YouTube channel soc8_learning। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग bed_entrance_exam 2022 के लिए क्वेश्चन की सीरीज़ को कंटिन्यू किए हुए हैं। ये सीरीज़ लगातार जारी है। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जब भी इसको देखें तो इसे शेयर ज़रूर किया करें। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन पुराण है। Option A Matsya Purana, option B Vishnu Purana, option C Narad Purana या ऑप्शन डी वामन पुराण। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मत्स्य पुराण। मत्स्य पुराण सबसे पुराना पुराण है और जो सबसे नवीन पुराण है, नवीन पुराण कौन सा है? तो नवीन पुराण है लिंग पुराण। लिंग पुराण सबसे नवीन पुराण है, जबकि जो मत्स्य पुराण है वो क्या है? वो सबसे प्राचीन पुराण है। अगला क्वेश्चन है, हुमायूं का मकबरा है। ऑप्शन ए लखनऊ में, ऑप्शन बी दिल्ली में, ऑप्शन सी जम्मू कश्मीर में या ऑप्शन डी इलाहाबाद में। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी दिल्ली में। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा है और हुमायूं का जो मकबरा है वो बहुत ही शानदार बना हुआ है। हुमायूं का मकबरा बहुत ही शानदार बना हुआ है। जो भी डेलीगेट्स भारत आते हैं, बहुत सारे डेलीगेट्स को वहीं पर ले जाया जाता है, दिखाया जाता है उसको। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ऑप्शन ए नृत्य में, ऑप्शन बी सिनेमा में, ऑप्शन सी दूरदर्शन में या ऑप्शन डी खेलकूद में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा खेलकूद में। अर्जुन पुरस्कार किसमें दिया जाता है? खेलकूद में दिया जाता है। दो पुरस्कार हैं, एक है अर्जुन पुरस्कार और एक है द्रोणाचार्य पुरस्कार। द्रोणाचार्य, ठीक है। अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ियों को दिया जाता है, जबकि द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है वो कोच को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? Option A Lata Mangeshkar, option B Indira Gandhi, option C Sarojini Naidu या ऑप्शन डी पीटी उषा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू को भारत कोकिला के नाम से जाना जाता है, जबकि लता मंगेशकर, मंगेशकर को स्वर कोकिला के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो स्वर कोकिला कौन है? लता मंगेशकर, जबकि सरोजनी नायडू क्या है? भारत कोकिला के नाम से जानी जाती हैं। अगर हम बात करें इंदिरा गांधी को, इंदिरा गांधी को आयरन लेडी के नाम से जाना जाता है। आयरन लेडी या गूंगी गुड़िया, गूंगी गुड़िया भी इन्हें ही कहा जाता है। ठीक है, इंदिरा गांधी को दो नामों से जाना जाता है, गूंगी गुड़िया या फिर आयरन लेडी के नाम से इन्हें जाना जाता है। अगला बात करते हैं पीटी उषा की। तो पीटी उषा को किस नाम से जाना जाता है? इन्हें उड़न परी के नाम से जाना जाता है। उड़न परी के नाम से इनको जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है सरोजिनी नायडू। सरोजिनी नायडू को भारत कोकिला के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु होती है। ऑप्शन ए तीस वर्ष, ऑप्शन बी इक्कीस वर्ष, ऑप्शन सी पैंतीस वर्ष या ऑप्शन डी चालीस वर्ष। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है तीस वर्ष। ठीक है, तीस वर्ष इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगर हम बात करें कुछ चीज़ों की तो सबसे पहले आता है अट्ठारह वर्ष। अट्ठारह वर्ष में हम वोट डाल सकते हैं, ठीक है, तो वोट डालने की मिनिमम एज क्या है? अट्ठारह वर्ष। इक्कीस वर्ष क्या है? इक्कीस वर्ष में हम स्थानीय स्थानीय चुनाव लड़ सकते हैं। इक्कीस वर्ष में हम स्थानीय चुनाव लड़ सकते हैं, ठीक है। पच्चीस वर्ष में, पच्चीस वर्ष किसके लिए आयु होनी चाहिए? अगर हम पीएम बनते हैं या सीएम बनते हैं, पीएम और सीएम, या फिर अगर हम बात करें तो लोकसभा सांसद, लोकसभा का सांसद बनने के लिए हमें कितनी उम्र की ज़रूरत है? हमें 25 वर्ष की आयु की ज़रूरत होती है, ठीक है। अगर इसके बाद हम 25 के बाद की बात करें 30 की, तो 30 की आयु किसकी ज़रूरत होती है? 30 हमें राज्यसभा के लिए चाहिए। राज्यसभा के लिए मिनिमम आयु कितनी होनी चाहिए? 30 वर्ष होनी चाहिए। अगली आती है 35 वर्ष। 35 वर्ष में हम क्या कर सकते हैं? 35 वर्ष की मिनिमम आयु में हम राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं, ठीक है। 35 वर्ष की आयु में हम राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा वेदों में सम्मिलित नहीं है? Option A Rigveda, option B Yajurveda, option C Samaveda या ऑप्शन डी आयुर्वेद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आयुर्वेद। आयुर्वेद, आयुर्वेद जो होता है, आयुर्वेद क्या है? आयुर्वेद कोई भी वेद नहीं है, ये एक उपवेद है, ठीक है। आयुर्वेद क्या है? आयुर्वेद एक उपवेद है। बाकी ये जो तीनों दिए हुए हैं ये तीनों क्या हैं? वेद हैं। अगर हम वेदों का क्रम देखें तो सबसे पहले आता है ऋग्वेद, फिर आता है यजुर्वेद, ठीक है, फिर आता है सामवेद और फिर आता है अथर्ववेद। एक चीज और है कि ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इन तीनों को वेद त्रयी कहा जाता है, वेद त्रयी कहा जाता है, जबकि अथर्ववेद को इससे बाहर रखा जाता है। अथर्ववेद वेद त्रयी का हिस्सा नहीं है, अथर्ववेद वेद त्रयी में नहीं शामिल होता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आयुर्वेद। आयुर्वेद कोई वेद नहीं है, ये एक क्या है? उपवेद है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा जैन धर्म से जुड़ा है? Option A Tripitaka, option B Triguna, option C Trimurti या ऑप्शन डी त्रिरत्न। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी त्रिरत्न। त्रिरत्न इसका करेक्ट आंसर है। कुछ कुछ चीजें मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, जैसे त्रिपिटक किससे जुड़ा हुआ है? त्रिपिटक जुड़ा हुआ है बौद्ध धर्म से। किससे? बौद्ध धर्म से जुड़ा हुआ है। त्रिपिटक तीन पिटक होते हैं, कौन-कौन से? सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक, तीन पिटक होते हैं। गुण की अगर बात करें तो गुण भी कितने होते हैं? तीन। तीन गुण होते हैं। सतगुण, सतगुण होता है, तमगुण होता है और रजगुण होता है।
ठीक है, सतगुण, तमगुण और रजगुण तीन प्रकार के गुण होते हैं। त्रिमूर्ति, त्रिमूर्ति आप सबको पहले से ही पता होगा, लेकिन मैं फिर भी एक बार बता देता हूँ। त्रिमूर्ति में ब्रह्मा, विष्णु और महेश आ जाते हैं। ठीक है, ब्रह्मा, विष्णु, महेश आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, सिखों का पवित्र ग्रंथ है। Option A Guru Granth Sahib, option B Gobind Granth Sahib, option C Mahagranth Sahib या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुरु ग्रंथ साहिब। गुरु ग्रंथ साहिब क्या है? सिखों का पवित्र ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? Option A Mundakopanishad, option B Upanishad से, ऑप्शन सी वेद से या ऑप्शन डी पुराण से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुंडकोपनिषद। ठीक है, अगर क्वेश्चन में मुंडकोपनिषद नहीं दिया जाता है तो हम आंसर क्या लगाएंगे? उपनिषद लगाएंगे, क्योंकि मुंडको, मुंडकोपनिषद क्या है? एक उपनिषद ही है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मुंडकोपनिषद। सत्यमेव जयते किस जगह से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है। मुंडकोपनिषद क्या है? ये भी एक उपनिषद है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। Option A more, option B फाख्ता, ऑप्शन सी कबूतर या ऑप्शन डी चील। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोर। मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। ठीक है, लेकिन जो ये फाख्ता है, फाख्ता या कबूतर, ये दोनों का हमें प्राचीन प्रमाण कहाँ पर मिलता है? सिंधु घाटी सभ्यता में। सिंधु घाटी सभ्यता से हमें कुछ पक्षियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, जिसमें से फाख्ता या कबूतर एक है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।